बारतिय लोगतंत्र बचाओं मोच्चा के संस्थापक शाकिर अली राइनी और राष्ट्रे अध्यक्ष ओंकार सिंग एडवोकेट द्वारा संगठन को गती प्रदान करने के उद्देश से लगातार संगठन का विस्तार किया जा रहा है संगठन में महंती इमानदार करमट जुझारू और युवा वर्ग को प्रात्मिकता दी जा रही है ताकि जन्मानस की समस्याओं को शाषन और प्रशाषन तक पहुचाया जा सके और उनका समाधान कराया जा सके इसी क्रम में संगठन का विस्तार करते हुए युवा नेता जिशान खान को भारती लोक तंत्र बचाओं मोचा का राश्ट्य उपाध्यक्ष पहीम मनसूरी को भारती लोक तंत्र बचाओं मोचा युवा प्रकोष का प्रदेश अध्यक्ष शैजाद एहमा सिदीकी को प्र शाकिर अली राइनी और राश्टी अध्यक्ष उमकार सिंग एड्वोकेट द्वारा मनुनियन पत्र वित्रित किये गए किसी के साथ नमनियुक्त पदादिकारियों का मालयारपन कर स्वागत हुए मनुनियन के विशे में जानकारी देते हुए संस्थापक शाकिर अली रा स्वार्धियों करता है जन हित के बद्द्र उठाता है और भरश्चा चार के खिलाफ लड़ता है और लड़ता रहेगा और मोर्चों को नई गति मिलेगी इसे हमें पूरी उमीद है और मोर्ची की नीतियों को जन जन पहुचाएंगे यह लोग लोग बाग इससे जुड़ते चले जा रहे हैं और इसी से प्रभावित होकर लोग बाग इससे जुड़ते चले जा रहे हैं करा जा रहा है आज हमने इस तीन लोगों को मनुनित्या है इससे हमें आसा वे विश्वास है कि ये मोर्चा को की नीतियों को जंजन तक पहुचा कर इसको मच्बूत करेंगे आज मोर्चा की नम्योक प्रदीश अधियक्षिव फाहीम मंसूरी और नम्योक ते राश्ट्य कि उनका प्रयास रहेगा कि संग्ठन के माध्यम से दबे कुछले और पिछडों की आवास को बुलंद किया जाए और उनका समाधान भी कराए जाए दोनों पतादिकारियों ने आगे क्या कहा ये सुनते हैं तन बचाओं मोर्चा का आपको प्रदेश अध्यक मनुनित किया गया है क्या पिरियास रहेंगे और क्या अपील करना चाहेंगे हमारे जो इसके अतापक है और जो भी इसके अध्यक्राइब है बहुत अच्छा मुद्ध बढ़ाया था इससे मुझे वह अच्छा लगा मैंने इसके साथ प्रेश मुझे लगा भारती लोक्तन बचाओ मोचा एक वो मोचा है जो दबे कुछले अगले कुछडे तलित अल्शंक्याक भाईयों की आवास को बुलन करता है गा दबे कुछलों की आवास को उठाता है गा और आगे भी ये प्रद्याद जाली रहेगा और आज इस कार्मे में बड़ोतरी उसके तांदे से तांदे मिला के साथ चलेंगे और हमेशा क्याना में मजलूमों की लड़ाई लड़ते रहे हैं